नमस्कार, Dainik Sathi के डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। Jammu Kashmir SSB sub inspector police भर्ती घोटाला, देश में एक साथ 33 स्थानों पर सीबीआई की रेड, लेकिन घोटाले के सूत्रधार Rewari में। अब आपको दर परत दर समझाते हैं किस तरह से Rewari में इस पूरे घोटाले की साजिश रची गई। आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से Rewari शहर के मॉडल टाउन स्थित सीए अजय एरन के आवास से साढ़े सात घंटे की पूछताछ के बाद टीम रवाना हो रही है। रेड Rewari शहर के सेक्टर तीन व एक अन्य गांव में भी हुई, अर्थात मंगलवार को मॉडल टाउन सहित Rewari में तीन स्थानों पर सीबीआई की रेड हुई है। अब खबर पर बढ़ते हैं आगे। मेरिटट्रैक सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड, यह बेंगलुरु बेस्ड वह कंपनी है जिस कंपनी ने सब इंस्पेक्टर भर्ती के लिए प्रश्न पत्र तैयार किए थे। इसी के दो डायरेक्टर Rewari के सेक्टर तीन निवासी यतिन उर्फ नीटू व एक अन्य गांव निवासी नरेश बताए जा रहे हैं। सीबीआई की टीम ने मंगलवार को सीए अजय एरन के अलावा सेक्टर तीन में यतिन उर्फ नीटू व नरेश के आवास पर भी रेड की थी। लंबी पूछताछ के बाद अब तीनों को बुधवार को सीबीआई दिल्ली हेडक्वार्टर में पेश होना होगा। मेरिटट्रैक सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड, जिनके डायरेक्टर Rewari निवासी यतिन उर्फ नीटू व नरेश हैं, इस कंपनी की ऑडिट रिपोर्ट पर साइन करने वाले कोई और नहीं, शहर के मॉडल टाउन के सीए अजय एरन बताए जा रहे हैं। इसके चलते ही सीबीआई की टीम द्वारा मंगलवार को साढ़े सात घंटे तक सीए से पूछताछ की। इससे पहले सीबीआई की टीम ने यतिन उर्फ नीटू व नरेश के आवासों पर छापा मार पूछताछ की। बता दें कि हरियाणा में तेरह स्थानों पर सीबीआई द्वारा रेड की गई थी। आपको बता दें कि नवंबर दो हज़ार इक्कीस में पुलिस सब इंस्पेक्टर भर्ती के लिए मांगे गए थे आवेदन। सत्तानवे हजार लोगों ने किए थे आवेदन, बारह सौ का हुआ था चयन। जम्मू, राजौरी व सांबा जिले के चयनित उम्मीदवारों का प्रतिशत असामान्य से रहा था ज्यादा। असफल विद्यार्थियों ने भर्ती घोटाले के लगाए थे आरोप। इसके बाद दिए गए थे जांच के आदेश। अब आपको समझाते हैं क्या है पूरा मामला। जम्मू कश्मीर सेवा चयन बोर्ड ने 27 मार्च को पुलिस में उप निरीक्षक के पदों के लिए लिखित परीक्षा आयोजित की थी, जिसके नतीजे 8 जून को घोषित किए गए थे। जम्मू कश्मीर सरकार ने परीक्षा में अनियमितता का आरोप लगाते हुए 33 आरोपियों के खिलाफ शिकायत दर्ज की थी। वह एक जांच कमेटी का भी गठन किया गया था। एजेंसी ने एक बयान में बताया था कि आरोपी जेके एसएसबी बेंगलुरु स्थित निजी कंपनी, लाभार्थी उम्मीदवारों व अन्य अधिकारियों के बीच साजिश रची गई। वह एसआई के पदों के लिए लिखित परीक्षा आयोजन में घोर अनियमितताएं बरती गई। पूरे मामले में आरोपियों में फलोरा के बीएसएफ फ्रंटियर मुख्यालय के चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर करनैल सिंह, जम्मू कश्मीर पुलिस के अधिकारी एएसआई अशोक कुमार, पूर्व सीआरपीएफ अधिकारी अश्वनी कुमार भी शामिल हैं। इनके अलावा एडुमैक्स क्लासेस अखनूर के मालिक अविनाश गुप्ता, कोचिंग के प्रबंधक अक्षय कुमार, टीचर रोशन लाल, जम्मू व कश्मीर प्रशासनिक सेवा के तत्कालीन सदस्य नारायण दत्त, जम्मू व कश्मीर सेवा चयन बोर्ड के तत्कालीन अवर सचिव Bishan Das, Jammu Kashmir service selection board की तत्कालीन अनुभाग अधिकारी अंजू रैना, बेंगलुरु के मेरिटट्रैक सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड के नाम आरोपियों में शामिल हैं। आपने देखा कि किस तरह से Bengaluru based Merit Track Services Private Limited company का नाम सामने आ रहा है और इसके डायरेक्टर कोई और नहीं Rewari निवासी दो युवक हैं। ऐसे में जांच का दायरा भी Rewari पर ही फोकस होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब क्योंकि सभी संदिग्धों को बुधवार को सीबीआई दिल्ली हेडक्वार्टर बुलाया गया है, ऐसे में देखना होगा कि आने वाले दिनों में इन पर क्या कार्रवाई होती, क्या घोटाले के इस खेल में कोई बड़ी मछली भी शामिल, यह भी जांच में आने की उम्मीद की जा सकती।